हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैंने बनाई है ये caramel khir rabdi। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैं आपको एक बार चम्मच से उठा के दिखा देती हूँ इसकी थिकनेस कितनी बढ़िया से हमारी रबड़ी बनी है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, सच में बिल्कुल इसमें मैंने चावल डाला लेकिन लगते ही नहीं, मतलब खाने में बिल्कुल नहीं लगते हैं कि इसमें चावल डाले हैं। सच में एकदम बिल्कुल रबड़ी जैसा रबड़ी जैसा फ्लेवर आता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए दोस्तों, हम इसकी पूरी रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये चौथाई कप मैंने चावल ले लिए दोस्तों। ये बिल्कुल रेगुलर वाले चावल हैं जो मतलब मैं बनाती हूँ घर के ही सिंपल से चावल हैं। मैं इन्हीं चावल को 20 मिनट के लिए मैंने पानी में भिगो दिया था पहले से ही इनको। ये देखिए इस तरह से आराम से जब इस तरह से मतलब तोड़ेंगे ना तो बहुत ही सॉफ्ट से टूट रहे हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारे चावल फूल चुके हैं। तो मैंने इसी से मतलब जो हमने कप दिखाया इसी से कप मतलब चौथाई कप चावल मैंने लिए थे। तो इनको अच्छे से धो के इनको हम छन्नी से छान लेंगे, इनका सारा पानी निकाल देना। अब हम क्या करेंगे, एक कपड़ा बिछा लेंगे और जितना मतलब एक्स्ट्रा पानी है वो कपड़े में सोख मतलब सोख कर लेगा सारा पानी। ये देखिए इस तरह से इन पे, इस तरह से इसी कपड़े पे हम इनको फैला देंगे, इस तरह से कर देंगे। बढ़िया से हमें इनका सारा पानी निकाल देना है, बिल्कुल पानी नहीं चाहिए हमें इसमें। और ये देखिए अच्छे से सूख चुके हैं। तो अब क्या करेंगे, एक पोटली सी बांध के इनको इस तरह से, इस तरह से अच्छे से रगड़ देंगे, इस तरह से बढ़िया हाथों से मसल देंगे, क्योंकि हमें चावलों को ना बिल्कुल साबुत नहीं रखना, हल्का हल्का से इनको तोड़ देना है। मतलब इस तरह से हम पोटली सी बना के इस तरह से मसल देंगे तो ये टूट जाते बहुत मतलब ईजिली। तो हमारे चावल टूट चुके हैं। तो चलिए इनको हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। उसी कटोरी में हमने फिर से निकाल लिया, आधा चम्मच इसमें घी डाल के और चम्मच की सहायता से पूरे में अच्छे से चावलों में मैं घी मिला देना, मतलब इस तरह से हमें घी के साथ चावलों को मिक्स कर देना बढ़िया से। चलिए हमारे चावल मिक्स हो कुछ हो चुके हैं। तो इधर हमने, मैं आपको दिखा देती चम्मच से नाप के, ये बड़े चम्मच से चार चम्मच के करीब हमने चावल लिए हैं। जब हम डाल रहे थे तो गिर भी रहे थे, तो टोटल चार चम्मच ही है हमारे चावल। इधर हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा ली है। अब हम कढ़ाई में तीन कप दूध डाल देंगे दोस्तों। ये देखिए बहुत ज़्यादा दूध नहीं लेंगे, तो हमने यहाँ पर पौना किलो करीब दूध लिया है। कप से हमने नापा है तो तीन कप दूध है, वैसे नापेंगे तो मतलब पौना कप, पौना किलो दूध है। तो अब मैंने गैस को चालू कर दिया है और चालू करने के बाद इसको हम दूध को अच्छे से हम उबाल आने तक का वेट करेंगे। मैंने गैस को बिल्कुल हाई स्पीड पे कर रखा है अभी। तो हमारा दूध मतलब गर्म हो रहा है धीरे धीरे, बहुत बढ़िया से इसमें उबाल आ जाएगा तभी हम इसमें चावल डालेंगे। तो ये देखिए हमारा दूध बढ़िया से उबल चुका है, बहुत बढ़िया से। तो ये देखिए इस तरह से जब उबाल आ जाए तो इस तरह मतलब चावल डाल के तुरंत चावल को चलाएं दोस्तों। इस तरह से चलाते रहें थोड़ी देर के लिए, एक मिनट तक चावल को कंटिन्यू चलाते रहें ताकि वो तले में बिल्कुल ना चिपके।
तो दोस्तों इसी तरह चावल को चला के हम इस बिल्कुल आँच को धीमा कर देंगे, एकदम मीडियम आँच पर कर देंगे। और इधर हम कुछ ड्राई फ्रूट ले लेते हैं, कुछ बादाम, काजू और थोड़ी सी हमने नारियल ली है, इसको हम बारीक से काट लेंगे। इधर हम धीरे धीरे मतलब थोड़ी थोड़ी देर पे हम इसको दूध को चलाते भी रहेंगे ताकि ये चिपके नहीं। तो इधर हमारे dry fruits बारीक से मैंने काट लिए हैं और इधर बीच में हम दूध को चलाते भी रहेंगे। तब खीर को हम साइड में रख देंगे। एक चम्मच घी में हम जो हमने ड्राई फ्रूट काटे हैं उनको थोड़ा सा हम भून लेंगे, इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। बढ़िया से अच्छे से फ्राई कर लें। ये देखिए हमारे dry fruits फ्राई हो चुके हैं। तो अब इनको हम साइड में रख के फिर से हम इसी गैस पे हम, इसी चूल्हे पे हम अपना खीर चढ़ा देंगे। ये देखिए हम बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। ये देखिए तो इसको हम धीमी आंच करके दोस्तों हम छोड़ देंगे। उसके बाद इस, हम इसमें कि कैरेमल बनाएँगे दोस्तों। तो इसी तरह से हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए पका लिए हैं। इस पर फिर से चढ़ा के अब इसको हम फिर से साइड में करेंगे। इसी चूल्हे पे हम कैरेमल बनाएँगे। तो इसको पहले थोड़ा सा हम चला देते हैं और चलाने के बाद हम दो मिनट के करीब और इसको पकने देते हैं अभी। ये देखिए इस तरह से। दोस्तों बीच बीच में इसको चलाते रहे। देखिए कितनी गाढ़ी हमारी खीर हो गई है बहुत ही बढ़िया से। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा, इससे हम थोड़ा सा दो चम्मच हम निकाल लेते हैं इस तरह से। और निकालने के बाद इसको हम पीस के दोस्तों डालेंगे। इससे ना बहुत ही बढ़िया हमारी खीर लगती है। इसको हम इस तरह से बारीक से पीस लिए हैं और इस तरह से पीस के इसमें डाल देंगे दोस्तों। सच में इसका जो टेक्सचर होता है ना बहुत बढ़िया से होता है। मैंने डाल दिया था और थोड़ा सा दो चम्मच दूध लेके उसको भी मैंने मतलब इस तरह से डाल देना है। ये देखिए जैसे हम उसको डालेंगे ना इस तरह से चलाएँगे तो कितनी बढ़िया से और थोड़ी सी इसमें थिकनेस आ जाती है बहुत ही बढ़िया से। अब हम क्या करेंगे, गैस को बिल्कुल और ज़्यादा धीमा कर देंगे। और धीमा करने के बाद ये देखिए किस तरह से इसमें बबल से आ रहे हैं, मतलब उबाल सी आ रही है। तो इधर हमने उसको साइड में करके इधर हमने ये पैन ले लिया है, इसमें हम कैरेमल बनाएँगे दोस्तों। तो हमने ये आधा कप चीनी ली थी, जिसमें से मैंने दो तीन, दो से तीन चम्मच मैंने उसमें डाल दिया खीर में, और बाकी की हम कैरेमल बनाएँगे। तो इस तरह आँच को अभी हमने थोड़ा सा तेज़ कर रखा है, हाई टू मीडियम होती है ना, उससे थोड़ा सा ज़्यादा कर रखा है। और इस तरह से इसको हम चीनी को पिघलने देंगे। तो ये देखिए साइड से हमारी चीनी पिघल रही है, इसको अच्छे से हम चला देंगे ताकि बढ़िया से बराबर से सारी चीनी हमारी पिघल जाए। तो आँच को बिल्कुल इस टाइम कम कर दें। और ये देखिए हमारी सारी चीनी पिघल चुकी है। तो पाँच से छः चम्मच दूध थोड़ा थोड़ा हम डाल के इस तरह से हम इसको सारी चीनी को हम बिल्कुल लिक्विड में कर देंगे इस तरह से। तो ये देखिए बढ़िया से इसको हमें लिक्विड में कर देना है। तो इसी तरह से चलाते रहें तो बढ़िया से ये पैन छोड़ देगी। और चलिए हम दूध में इसको हम डाल देंगे इसी खीर में। बहुत ही आराम से डालना है दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, डालते ही देखना हमारी खीर का बिल्कुल कलर चेंज हो जाएगा, बिल्कुल ब्राउनी सी हमारी खीर हो जाएगी, बिल्कुल लगेगा ही नहीं कि ये खीर है।
बिल्कुल रबड़ी जैसा फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए इस तरह से डालते ही बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। और इस टाइम हम एक से दो मिनट के लिए और पकाएँगे दोस्तों, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे। दोस्तों चीनी का याद रखें, इस तरह मतलब इस तरह से कैरमल डाल के हम अपने सारे ड्राई फ्रूट जो हमने फ्राई किए थे वो डाल देंगे। दोस्तों चीनी को थोड़ा मतलब जब हमने लिया था ना तो हमने आधा कप चीनी लिया था तो तीन चम्मच के करीब मैंने पहले चीनी डाल दी थी, उसके बाद मैंने कैरेमल बनाया था। तो चीनी को आप अपने हिसाब से कर लेना, ज़्यादा और कम अपने हिसाब से कर लेना। आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो थोड़ी ज़्यादा ले लेना, कम करते हो तो कम ले लेना। तो इस तरह से देखिए दोस्तों हमने गैस को बंद कर दिया, हमारी खीर मतलब ये रबड़ी पक चुकी है, खीर रबड़ी बहुत ही बढ़िया से। तो देखिए दोस्तों इसका टेक्सचर देखिए, तो अब हमने गैस को बंद करके इसको छोड़ देना है। जब हमारी नॉर्मल टेम्परेचर पर हो जाएगी तो इसको हम फ्रिज में रख देंगे दोस्तों 10 से 15 मिनट के लिए। जब ये नॉर्मल हो जाएगी उसके बाद ही फ्रिज में रखें। तो ये देखिए दोस्तों हमने फ्रिज से निकाल लिया, इसकी थिकनेस देखिए बहुत ही बढ़िया से हो गई दोस्तों, बिल्कुल रबड़ी जैसा इसका फ्लेवर आ रहा है, बिल्कुल एक खुशबू बहुत इस टाइम बहुत अच्छी सी इसमें से खुशबू भी आ रही दोस्तों। तो चलिए इसको हम एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया से लग रही है, बिल्कुल खीर वाला फ्लेवर रहेगा नहीं, बिल्कुल रबड़ी वाला फ्लेवर रहेगा। तो इस तरह से किसी कंटेनर में निकाल लीजिए दोस्तों इस तरह से। तो दोस्तों ये हमारी खीर रबड़ी पौना किलो के करीब बनके तैयार हुई है। मतलब पौना किलो दूध में पौना किलो अगर खीर रबड़ी बन जाती है तो इससे अच्छी बात क्या। हमने देखिए इसमें चावल भी बहुत ज़्यादा नहीं डाले, चार चम्मच के करीब ही चावल डाले हैं। और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है दोस्तों, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है हमारी खीर रबड़ी। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया से बनी है, नो बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं, बहुत ज़्यादा मतलब ये इसी तरह बनाएं दोस्तों तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आपको थोड़ी सी पतली पसंद है तो थोड़ा जल्दी गैस बंद कर दीजिए, लेकिन अगर इस तरह से बनाएंगे तो सच में बहुत ही अच्छी बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी बनाएं, आप भी खाएं। और अगर मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और इसी तरह की रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सपोर्ट करें। बाय दोस्तों।